हेले इबरों कैसे हैं आप सब एक बार पुना आप सभी का आपके अपने चैनल स्यू कोचिंग क्लासस पर स्वगत है तो आज कुछ इस्पेसल चीजे बताने वाला हूं कि MP वोट के वच्चों के लिए जिसा कि आप लोगों को पता है कि रिडियूस हो चुका है सलेवस तो आ है 16 चैप्टर अब 16 चैप्टर में दो चैप्टर रिडियूस कर दिया गया है दो चैप्टर कि थार्टी परसेंट रिडियूस होता तो लगभाग कम से कम चार चैप्टर तो रिडियूस होना था कितने चैप्टर चार चैप्टर अब इसका कारण सबसे बड़ा मैं बताना चाहता हूं कि जैसे चैप्टर 6 और चैप्टर 60 मतलब आध्या 6 और लास्ट पॉलीमर है पॉलीमर देख लीजेगा 15 या 16 में दो में से एक में हैं तो बहुलक वाला चैप्टर और धातों का निसकर्षन चैप्टर 6 में यह दो चैप्टर हटा दिये हैं मतलब अब आपका एन आरगनिक कमिश्टी नहीं है उतना ज्यादा और इनको आप अपने से भी पढ़कर आसान तरीकी से कम समय में तैयारी कर सकते हो और जो आरगनिक कमिश्टी है तो उसके किसी भी चैप्टर को नहीं हटाया गया है इसका कार्ण क्या है स्टुटेंट क्योंकि आरगनिक कमिश करेंगे कहीं भी जाएंगे तो जिंदिग्य में फिर कभी इस्ट्रांग नहीं हो पाएगा इसलिए आर्गनिक कमिस्टी का एक भी चैप्टर कैंसिल नहीं किया गया है क्यों कि आज में चार महीने पहले भी बताया था कि कभी भी कोर्स रेडिउस होगा तो और निक chemistry का एक भी chapter reduce नहीं किया जाएगा क्यों इसका कारण student उसे chapter को reduce किया गया है जिस chapter को आसानी से कम समय में पढ़ सकते हैं और कुछ उसके बारे में पहले से जानकारी रखते हूं जैसे बहुला का आपने कुछ न कुछ पढ़ा है 11th क्लास में भी समझाए न और जैसे कि धातों का निसकर्शन दिया आप दो से तीन बार पढ़ दोगे अपने से बिना किसे टीचर के समझाए उसे आप पढ़ सकते हो कि वो याद करने का एक मैटर होता है और जैसा कि मैं भी जैप्टर 6 नहीं पढ़ा था पहले चैप्टर 7 पढ़ा है और आप चैप्टर 6 नहीं भी पढ़ाऊंगा सिर्फ चैप्टर 8 पढ़ाऊंगा समझे तो सबसे बढ़ा कार्ण यहीं है student की reduce में कम ही क्यों आई है नहीं तो chapter 4 या 5 chapter कम से कम complete मतलब कम होना चाहिए लेकिन ऐसा नहीं है तो अब आपको कैसे पढ़ाई करना है तो ध्यान रखना student जो chapter अब नहीं आएगा जो कि आपके पास आप वो time नहीं है कि हम उस chapter को भी complete कर लिए कई बत्ते तो ऐसे हैं कि उस chapter को complete कर लिए विदिवा त्यारी कर लिए दूसरे चैनल्स पढ़ाई करते थे कमेंट करते हैं कि सर हमने उस chapter को पूरा पढ़ाई कर लिए आप क्या करें तो लोगों का थोड़ा सा दिक्कत हम पहले भी बताया थे chapter 6 weeks रेडूस होगा जब भी होगा तो इसलिए हमने रिखोर्स नहीं कराया था था तो अभ आपको उनी चैप्टर उह को पढ़ना है सभी भी से की बात कर रहा हूं अब को अग्यान ही बढ़ेगा तो अब आप उसे छोड़ दें अब उसे आपको डिवीजन नहीं करना तो पढ़ना है अब आपको एनौल एक्जाम की त्यारी करना है अब यहां पियरली का एक्जाम जो कंडेक्ट कराया जा रहा है उस पे ध्यान देना बहुत सारे बच्चों का क और सारे कॉस्चन अटेंड करें ताकि अच्छे नंबर है क्योंकि वो पोल्टर पर अप्लोड होंगे मतलब मादवी सिच्छ मंडल में भीजा जाए ठीक है तो पहला इस्तित्व यही कि आपको अच्छे से पढ़ाई सुरू कर देना है अब बिलकुल देर मत करना है यह द पर दो चैप्टर सो 14 चैप्टर पढ़ना है आपको कमिश्टी में जिसमें से स्ट्वेंट मैंने 7 चैप्टर तक करा दिया लगबा इसके आगे फटा पट करा दूंगा कोई दिक्कत नहीं है बस आप लोग पढ़ें यही इसी का इंतजार था बहुत तेजी कस्छी वीडि स्टू पर तो क्रैस कोर्स भी आप लोग बिलकुल नहीं छोड़ना उस पर मोस्ट इंपर्टेंट करा जाएगे अब बचे कहते नब्बे परसंट आ जाएगा क्रैस कोर्स में भाई क्रैस कोर्स उसके लिए जो अभी तक कुछ नहीं पढ़ा बस उसको पढ़ ले तो कम से क अब एटी तक तो आई सकती समझ रहा ना तो क्रैस कोर्स में एटी चांसे से नब्बे नहीं क्योंकि 90 परसंट उसी बंदे क्या आते हैं जो पूरा पढ़ाई करता है कभी मोश्ट पढ़ने वाला का नब्बे परसंट आता ही नहीं है यह मैंने आज नहीं जब से मैं लेकिन आप सोचो कि क्रेस कोर्स के दम पे ऐसा होगा तो नहीं होगा तो आप लोगो यदि अच्छे परसेंट्रिज लाने तो टॉपिक बाइस करना पड़ेगा लेकिन जो बच्छे अब तक कुछ नहीं पढ़े उनके लिए क्रेस कोर्स ला रहा हूं समझ रहें तो यहीं ज कितने नमबर केंगे कहां से अब्जिक्ट्व आएगा वह भी चीज में करा दूँगा तो चलते हैं फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए जैहिन बंद मात्रम